फिल्मों में भले ही खलनाई की भूम का निभाते हैं लेकन असल जिन्दगी में वो किसी बड़े मसीहा से कम नहीं है हम बात कर रहे हैं बॉलिवोड अबनेता सोनु सूद की जो पिछले कई महिनों से लगातार गरीब वा बेसाहरा की मदद करते नजर आये हैं लोगडाउन के दुरान सोनु सूद ने अपने पैसों के बदोलत पर 12,000 से ज़्यादा परवासियों की मदद की है और उन्हें सही सलावत उनके घर तक पहुचाया है सोनु सूद बॉलबुट के गलियारों में काफी ज़्याद सुर्खिया इन दोनों बटोरते हुए नजर आ रहे हैं और आए दिन मीडिया और सोशल मीडिया पर उनको लेकर कोई ना कोई खबर आती ही रहती है लेकिन इसे भी सोनु सूद का एक बड़ा काम देखने को मिल रहा है जहां पर एक गरीब किसान की मदद करते दिखाई दिया है सोनु सूद इस वीडियो में आप साब देख सकते हैं कि एक गरीब किसान का परिवार खेत में हल चला रहा है लेकिन हल को खीचने के लिए ना ही बैल है ना ही ट्रेक्टर ये गरीब किसान के पास पैसा नहीं है और लोकडाउन के वज़े से इसके घर की हालत दिन पर दिन खराब होती दिखाई दे रही थी इसलिए इसने बैलों की जगा अपनी बेटियों को हल जोतने के लिए लगा दिया बाद में ये सोशल मीडिया पर वीडियो वाइरल हुआ और जब ये वीडियो सोनु सूद के पास पहुँचा तो सोनु सूद ने फोरण इस परिवार की मदद की आपको जानकर हरानी होगी कि सोनु सूद ने इस परिवार के लिए सबसे बड़ा काम कर दिया है सोनु सूद ने इस गरीब परिवार के घर पर ट्रैक्टर भिजवा दिया जिसके बाद से इस सोनुसूद के इस बड़े काम को लेकर काफी सरी चर्चाइं की जा रही है और सोचल मीडिया पर सोनुसूद की जमकर तारीफें की जा रही है सोनुसूद पिछले कई महिनों से लगातार गरीव वा बेसाहरा की मदद करते नजर आये हैं अपने पैसों के दम पर उन्होंने कई हजार परवासियों की मदद की है लोगों के खाने पीने रहने से लेकर उन्हें सही सलामत घर पहुचाने तक का जिम्मा सोनु सूध ने अपने कंधे पर उठा लिया है और उसे बखोवी निभा भी रहें लेकिन ऐसे मैं सोशल मीडिया पर इस वाइरल वीडियो को देखने के बाद सोनु सूध का भी दिल पसीज गया और इस गरीब किसान की मदद करने के लिए उन्होंने सीधे ही उनके घर पर ट्रेक्टर भिजवा दिया ट्रेक्टर पाकर इस गरीब किसान की आँखों में खुशी की लहर दोड़ पड़ी मैं दूसरी और सोशल मीडिया पर एक बार फिर से मसीया बनकर उबर चुके हैं सोनु सूध सोनु सूध को लेकर सोशल मीडिया पर अब जमकर तारिफिक की जा रही है उनके काम की भी जमकर सरहना की जा रही है अब आपको सोनु सूध के इस बड़े कारनामे को लेकर क्या परतिक्रिया देनी है कोमेट कर अपना सुझाओ जरू दीजिए